दो तीन हफ्ते से खांसी है, क्या आपको TB है? क्या आपको tuberculosis की बीमारी है? दुनिया में जो भी इन्फेक्शियस डिसीजेस है उनमें सबसे ज़्यादा मौतों का कारण बनने वाली बीमारी है TB यानी tuberculosis. तो इसके लक्षणों के बारे में हम जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपको अगर hiv एड्स के बारे में नहीं पता, जो कि अगेन एक बहुत ही डेंजरस बीमारी है, तो वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके देख सकते हो। तो TB का पहला लक्षण है खांसी आना। TB के मरीज़ में अक्सर खांसी आना ये सबसे पहला लक्षण होता है। और TB का जो मरीज़ है उसकी खांसी में अलग बात ये होती है कि उसे अक्सर बलगम आता है खांसते समय, और कभी-कभी खांसते खांसते उसके मुंह से खून भी निकलने लगता है। तो ये TB का सबसे पहला लक्षण है। उसके बाद जो TB का मरीज़ होता है उसे अक्सर छाती में तनाव और दर्द महसूस होता है। जब भी वो सांस लेने की कोशिश करता है ज़ोर से तो उसे ऐसा लगता है जैसे मेरी छाती में कुछ वज़न रखा हुआ है, और उसे कई बार सांस लेने में भी दिक्कत होती है। उसके बाद TB का जो लक्षण आ जाता है वो है बार बार बुखार आना। वैसे तो हमें कई बार वायरल infection की वजह से भी बुखार आता है, कई अलग-अलग बीमारियों में बुखार आता है, लेकिन TB की जो बीमारी है उसमें जो बुखार आता है वो जब तक आप TB की बीमारी की ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं तब तक वो बुखार कम नहीं होता है। उसके बाद जो लक्षण आ जाता है वो है तीन हफ्ते से ज़्यादा की खांसी। नॉर्मल भी हमें अगर सर्दी ज़ुकाम हो जाता है तो हमें खांसी आती है, लेकिन जब हम कफ सिरप लेते हैं, नॉर्मल एंटीबायोटिक लेते हैं तो वो खांसी ठीक हो जाती है। लेकिन TB के बीमारी में अलग बात ये होती है कि जब तक आप TB का ट्रीटमेंट नहीं लेते तब तक खांसी कम नहीं होती है। उसके बाद जो लक्षण आता है वो है वज़न घटना। TB के मरीज़ में अक्सर बहुत ही कम समय में मरीज़ का वज़न जो है वो बहुत ही ज़्यादा घट जाता है, क्योंकि उसे कई बार उल्टी जैसा लगता है, कई बार उसे पेट में दर्द जैसा होने लगता है। और एक बात जो आती है वो है भूख ना लगना, और भूख ना लगना ये एक सबसे बड़ा कारण है कि TB के बीमारी के मरीज़ में उसका वज़न कम हो जाना, क्योंकि अगर मरीज़ जो है वो खाना ही नहीं खाएगा तो उसका वज़न तो घटने ही वाला है। उसके बाद जो लक्षण आ जाता है वो है थकान महसूस होना, काम किए बिना थकान महसूस होना। TB का जो मरीज़ है उसे अक्सर ऐसा लगता है जैसे कि मैंने बहुत ज़्यादा काम किया है, उसने काम नहीं भी किया होता है, फिर भी उसे बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, जैसे उसने बहुत ज़्यादा काम किया हुआ हो। उसके बाद जो लक्षण आ जाता है वो है रात में सोते समय पसीना आना। TB के मरीज़ में अक्सर ये पाया जाता है कि रात में सोते समय उसे बेवजह जो आजू बाजू का जो वातावरण है वो नॉर्मल है, उसके बाद भी बहुत ज़्यादा पसीना आता है। तो ये कुछ जो है वो TB के लक्षण है। तो अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दे और उसके साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो शेयर करें, ताकि कोई भी अगर TB का मरीज़ है तो ये लक्षण पहचान कर खुद को जान सके और प्रॉपर टाइम पे ट्रीटमेंट लेकर खुद की जान बचा सके। तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।